स्वागत है बच्चों जीटी साइंस के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टैंडर्ड फिफ्थ हिंदी फोर्टीन लेसन मैं सड़क हूँ। यानी कि यहाँ पे जो रोड सड़क है वो अपने बारे में बता रही है, वो क्या अपनी स्टोरी सुना रही है। तो यहाँ पे नैरेटर कौन हो गया आपके लेसन का, तो वो सड़क है। सड़क बताएगी, अपने बारे में बताएगी, उसको दिक्कत क्या है, वो करना क्या चाहती है और वो कैसे आई थी। तो ये सारी स्टोरी हम इसमें देखने वाले। तो हम क्या करते हैं, इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है पढ़ो और समझो, यानी कि पढ़ो और उसे क्या करो, समझो। नेक्स्ट यहाँ पे हम क्या करते हैं, लेसन का फर्स्ट पैरा स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है मैं सड़क हूँ, यानी कि वो बोल रही है कि मैं क्या हूँ, एक सड़क हूँ, यानी कि रोड हूँ। देन वो बोलते हैं सब मुझ पर चलते हैं, आदमी, रिक्शा, बस, साइकिल सभी मुझ पर इधर से उधर आते जाते। तो क्या बोल रही है, मैं सड़क हूँ, सभी मुझ पर चलते। जैसे आदमी हो गई, रिक्शा हो गई, बस हो गई, बूढ़े हो गए, जो भी बच्चे हो गए, वो सब उस पर चलकर इधर से उधर जाते हैं। जैसे कि हम हमें भी स्कूल जाना रहता है तो हम रोड से जाते हैं। हम ऐसा तो नहीं कि हमारे स्कूल के रास्ते पे पानी आता है, हम बोट पे जाते हैं, ऐसा नहीं होता है। हम कहाँ किस पे से जाते हैं, रोड से जाते हैं। तो और अगर हमें स्कूल भी नहीं कहीं भी जाना हो तो हम रोड का ही इस्तेमाल करते हैं। तो वो वही बता रही है कि मेरे ऊपर से सब इधर से उधर जाते हैं। बालक, जवान, बूढ़े सभी के काम आती हूँ, मैं घर और विद्यालय के बीच सेतु हूँ। वो क्या बोल रही है कि बालक, बच्चे, जवान और बूढ़े जो भी लोग हो वो सबके काम आती है। क्योंकि रोड पे सिर्फ रोड पे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चे ही चल सकते हैं, रिक्शा ही चल सकते हैं, बट ऑफकोर्स रिक्शा को चलाने के लिए भी तो कोई चाहिए, और या तो बूढ़े ही चल सकते हैं, ऐसा नहीं होता है। रोड पे सारे लोग चल सकते हैं और रोड सबके काम आती है। फिर वो बोलती है मैं घर और विद्यालय के बीच सेतु, यानी कि घर और स्कूल के बीच का वो क्या है, रास्ता है। देन नेक्स्ट वो बोल रही है लोग मेरे किनारे मकान बना लेते हैं। हमने देखा है रोड होता है, ये सपोज आपने भी देखा होगा रोड है, रोड के बाजू हमें यहाँ पे घर दिखता है, यहाँ पे कहीं कहीं दुकान दिखते हैं। तो वो बोल रही है कि मेरे किनारे लोग क्या करते हैं, अपना घर बनाकर रहते हैं। सामान बेचने वाले भी मेरे दोनों ओर दुकानें लगाते हैं। वो क्या बोल रही है, फिर जो सामान हमने देखा है बहुत जगह रोड रहता है और यहाँ पे किसी चीज की शॉप रहती है, यहाँ पे शॉप रहती है, यहाँ पे रहती है, जिन्हें खरीदना रहता है वो रोड से साइड में आके खरीद लेते हैं। तो वो बोल रही है कि मेरे आ, मेरे किनारों पे लोग मकान बनाते हैं, दुकान जो सामान बेचने वाले होते हैं वो दुकान लगाते हैं। चौराहे पर पुलिस का सिपाही वर्दी पहने खड़ा रहता है। चौराहा मतलब क्या होता है, जहां से चार रोड जा रहा होता है, हमने देखा होता है चौराहा यानी कि क्या, वो ऐसे और ऐसे ऐसे करके क्या चार रोड जा रहे होते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, चौराहा बोलते हैं। जहां पे पुलिस वाला वर्दी पहने यानी कि अपनी यूनिफॉर्म पहने वहां पर खड़ा रहता है। और पुलिस वाला क्या करता है, वहां पे खड़े होकर कि कोई कुछ गलती तो नहीं कर रहा है, कहीं कुछ हो तो नहीं गया, उस चीज को देखने के लिए पुलिस वाले वहां पे खड़े रहते हैं। वह तो यहाँ पे नेक्स्ट वो बोलेगी वह यातायात को अनुशासित रखते हैं, यानी कि जो भी वो चल रहे यातायात, जो भी ट्रांसपोर्टेशन चल रहा है उसको अच्छे से रख दे, यानी कि उसको डिसिप्लिन में रख दे। रास्ता बदलने के लिए कई बार लोगों को मुड़ना पड़ता है, पर इसमें मेरा दोष नहीं है। वो क्या बोल रही है कि रास्ता बदलने के लिए लोगों को मुड़ना पड़ता है, यानी कि अगर समझो हमें ये किसी का घर है और ये रोड है, तो अगर हमें घर पे जाना है तो हमें ऐसे मुड़ना पड़ेगा, हम ऐसे सीधे जाएंगे तो घर पे नहीं पहुंच पाएंगे। तो वही बोल रही है कि उन्हें अगर लोगों को कहीं रास्ता मोड़ना पड़ता है तो इसमें उसकी गलती नहीं है, क्योंकि उसको वैसा ही बनाया जाता है। लोग, मैं तो सदा सीधी चलने के लिए तैयार हूँ, लोग अपनी जरूरत से कभी मुझे टेढ़ी, नीची और ऊंची बना देते। वो क्या बोल रही है कि उसे सीधा ही चलना है, लेकिन लोग अपनी जरूरत के हिसाब से उसको कैसा ब-, उसको ऊंचा नीचा टेढ़ा बना देते। जैसे कि अगर हमें इस साइड जाना है तो रोड सीधी तो जाएगी और साथ में टेढ़ी भी जाएगी, इस साइड जाना है तो रोड इस साइड भी निकली रहती है। तो उसे कैसे बनाया जाता है, उसे टेढ़ी नीची ऊंची बनाया जाता है। और उसे कौन बनाता है, तो उसे हम बनाते हैं, हमारी जरूरत के हिसाब से उसे बनाया जाता है। Then next है, मेरा आरंभिक स्वरूप कच्चा था, उस पर बैलगाड़ी, टांगा, ऊंट गाड़ी जैसे वाहन चलते थे, फिर गोलाकार डालकर पक्की सड़क बनने लगी। अब तक हमने क्या देखा, सड़क क्या होती है, सड़क पे कौन चलता है। अब हम क्या देखेंगे कि सड़क आई कैसे थी। तो वो बोल रही है कि जब वो नई नई थी, जब वो आरंभ हुआ था, जब उसका, जब वो आई थी तब वो कैसी थी, कच्ची थी। हम देखते हैं गांव में अभी भी कच्चे रास्ते होते हैं मिट्टी के, ये जो रास्ते रहते हैं वो मिट्टी के रहते हैं और उस पर क्या चलते हैं, उस पर बैलगाड़ी, टांगे वगैरह चलती है। लेकिन फिर जैसे जैसे आपका क्या हुआ, डेवलपमेंट हुआ, तो सड़क भी आपकी पक्की बनने लगी, तो उसमें काला तार डाल के सड़क को पक्का बनाया गया। और फिर नेक्स्ट वो बोल रही है कि आजकल नई तकनीक आ गई है, इस तकनीक ने, इस तकनीक में मुझे सीमेंट से बनाने लगे हैं। वो क्या बोल रही है कि अब तो नई तकनीक आ गई और उस, उसके वजह से उसे किससे बनाया जा रहा है, सीमेंट से बनाया जा रहा है, यानी कि अब रोड जो है काफी ज्यादा पक्का हो चुका है। Then next वो बोल रही है अपना ये नया रूप बहुत अच्छा लगता है, दुख उस समय होता है जब लोग गंदा कर देते। वो क्या बोल रही है, मुझे मेरा नया रूप, ये नया जो, जो सीमेंट का पक्का रोड है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है, लेकिन उसे दुख भी होता है। और वो दुख किस लिए होता है, जब लोग उसे गंदा कर देते हैं। जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं, अगर वो कुछ खरीद के खा रहे होते तो वो क्या करते, रास्ते पर ही फेंक देते, और कोई भी बस में भी बैठे रहते तो बच्चे ऐसे बाहर फेंक देते, तो उससे क्या होता है, उससे गंदगी बढ़ती है, कचरा बढ़ता है, उससे और उससे जो रोड होती है, रोड को क्या लगता है, रोड को बुरा लगता है, दुख लगता है, उसे हर्ट होता है। Then next लोग पान खाते हैं बिना सोचे समझे, जहां भी मैं आया मुझ पर थूक देते हैं, जहां जी में आया मुझ पर थूक देते, यानी कि वो बोले लोग क्या खाते, पान खाते और बिना सोचे समझे जब जी में आया यानी कि जब मन में आया उसके ऊपर थूक देते, लोग सोचते भी नहीं है। फिर वो बोलती है लोग जगह जगह मुझे खोद कर गड्ढे बना देते, इससे मेरे शरीर पर बहुत से घाव हो जाते। फिर वो क्या बोलते कि वो लोग मेरे ऊपर थूक तो देते ही है और उसे बुरा तो लगता ही होगा, जैसे अगर हम पे हम पे कोई ऐसा काम करे, हमारे ऊपर कोई थूक दे तो हमें बुरा तो लगता है, साथ में गुस्सा भी आता है, लेकिन रोड को क्या लगता है, उसे बहुत ज्यादा बुरा लगता है क्योंकि वो क्या हो जाती है, गंदी हो जाती है। और फिर वो बोलती है कि लोग क्या करते हैं, उस पर जगह ही जगह खड्डे बना देते हैं जिसके वजह से उसे घाव लग जाते हैं और चोट तो लग ही रही है उसको, उसकी टेंशन नहीं, उसको किस चीज की टेंशन है कि इस चोट के वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं। और फिर बोल रही है कि इतना कुछ होने के बाद भी लोग क्या सुधरते नहीं है, उन पे गड्ढे करते जाते हैं। गड्ढों के कारण अनेक दुर्घटनाएं, दुर्घटनाएं यानी कि क्या एक्सीडेंट्स होते हैं, फिर भी ना जाने लोग ऐसा क्यों करते हैं। वो पूछ रही है, वो बता रही है कि भले ही वो मेरे पे गड्ढा करते, मुझे घाव होता है, लेकिन उसके साथ साथ हमारा इंसानों का भी नुकसान होता है, यानी कि एक्सीडेंट्स होते हैं और एक्सीडेंट्स की वजह से बहुत ज्यादा दिक्कत भी आती है, लेकिन फिर भी लोग ऐसा काम क्यों करते हैं, वो ऐसा पूछ रही है। मैं सदा साफ सुथरी रहना चाहती हूँ, सबको रास्ता दिखाना चाहती हूँ, मेरे कारण देश में दूर दूर रहने वाले लोग एक दूसरे से आसानी से मिल पाते हैं। वो क्या बोल रही है कि उसे कैसा रहना है, उसे साफ सुथरा रहना है। जैसे कि हम हमें अगर साफ सुथरा रहना रहता तो हम क्या करते हैं, हम नहाते अच्छे से तैयार होके साफ सुथरे रहते हैं। वैसे ही जो रोड है, रोड को भी साफ सुथरा रहना है, और अगर रोड को साफ सुथरा रहना है तो हमें उसके ऊपर कचरा और ऑफकोर्स जो पान खाते हैं उन लोगों को मना करना पड़ेगा कि कचरा और भाई पान उसके ऊपर मत फेंको। देन नेक्स्ट टाइम मैं वो बोलती है कि वो सबको रास्ता दिखाना चाहती है और उसी के वजह से दूर दूर के लोग एक दूसरे से मिल पाते। फिर वो बोलती है मैं जहां जाती हूँ वह परिसर विकसित हो जाता है, यानी कि जहां जहां रोड निकलती है वो एरिया, वो सराउंडिंग क्या हो जाता है, विकसित यानी कि डेवलप्ड हो जाता है। देन नेक्स्ट टाइम मैं चाहती हूँ कि हर गांव को एक दूसरे से जोड़ूं, लोगों से मेल जोल बढ़ाऊं, पूरे देश में खुशहाली लाऊं। वो क्या बोल रही है कि मैं चाहती हूँ कि मैं क्या करूँ, लोगों को एक दूसरे से मिलाऊं, मेल जोल बढ़ाऊं, अच्छे से रहूं और देश में खुशहाली लाऊं। वो क्या कर रही है, इतना कुछ होने के बाद भी, यानी कि हम उससे हम उसको गंदा करते हैं, उसके ऊपर घाव लेता है, बट उसके बाद भी वो क्या करना चाहती है, एक दूसरे को मिलाना चाहती है, देश में खुशहाली लाना चाहती है। विश्वास एक दिन मेरी इच्छा निश्चित ही पूरी होगी। अब वो क्या बोल रही है कि उसको पूरा विश्वास है, उसको क्या है, ट्रस्ट है कि उसका जो ये इच्छा है वो क्या हो जाएगा, एक ना एक दिन जरूर पूरा होगा। यानी कि जो उसे साफ सुथरा रहना है, लोगों को राह दिखानी है, रास्ता दिखाना है, उन्हें दूर दूर लोगों को एक साथ मिलाना है, ये जो उसका सपना है ये कभी ना कभी सच होगा। तो इस लेसन में हमने क्या देखा, सड़क के बारे में देखा, जहाँ सड़क अपने बारे में बता रही है कि वो क्या है, उसके ऊपर लोग चलते कैसे चलते, कौन चलते, वो कैसे आरंभ हुई थी, क्या अब कैसा चल रहा है, लोग उस पर क्या क्या करते हैं और उसे कैसा होना है, और उसको विश्वास है कि वो एक ना एक दिन ऐसा जरूर होगा कि वो साफ सुथरी रहेगी, लोगों को अच्छे से रास्ता दिखाएगी और क्या करेगी, देश में खुशहाली लाएगी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.